नमस्कार, वंदे मातरम। मैं आपका भाई Deepak Raghav, holistic farming coach, trainer and consultant आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Holistic Farming पर। आज का जो विषय है वो बहुत ही गंभीर विषय है, टिड्डी, जो कि डर का व्यापार। और एक भारतवर्ष में हमारे राजस्थान वाले एरिया में एक बहुत बड़ी समस्या आ रखी है टिड्डी की। तो आज हम उसके ऊपर गहराई से चर्चा करेंगे और आप इसको ध्यान से सुनें और नोट डाउन भी करें। इसके बारे में कुछ जानकारी देता हूँ जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है। तो टिड्डी को हम बोलते हैं राम जी का घोड़ा और अंग्रेजी में उसको Locust बोलते हैं और ये प्राकृतिक के रखवाले होते हैं। जो व्यक्ति दीमक और ये टिड्डी हमारे दो परम प्रिय मित्र हैं और अगर ये नहीं होंगे तो धरती एक विनाश की तरफ बहुत तेज़ी से बढ़ जाएगी। जो व्यक्ति टिड्डी को खरपतवार या कोई इसको समस्या मानते हैं तो उनको वो टिड्डी भी समझ में नहीं आ सकती। तो पहले बात तो ये समझना पड़ेगा कि दीमक हमारी मित्र कैसे है, फिर आपको समझ में आएगा कि टिड्डी हमारी मित्र कैसे है। अब इसके बारे में थोड़ी सी और गहरी चर्चा करते हैं कि विश्व में दस तरह की टिड्डी पाई जाती हैं, जिसमें से चार तरह की जो टिड्डियाँ हमारे भारत में पाई जाती हैं, जिसमें रेगिस्तानी है, बुम्बोई है, मिग्रेटी है और ट्री Locust है। ये चार प्रजाति हमारे भारतवर्ष में पाई जाती हैं, जिसमें से जो रेगिस्तानी टिड्डी है वो ज़्यादा नुकसान करती है, ऐसा हमारे वैज्ञानिकों का कहना है। तो इसके इसके बारे में और थोड़ी चर्चा करते हैं कि इसका जो जीवन चक्र होता है पैंसठ से पचहत्तर दिन का होता है और एक मादा जो टिड्डी होती है साठ से एक सौ बीस अंडे देती है, जो कि बीस दिन में फिर जाके एक टिड्डी का रूप धारण कर लेती है। एक झुंड में बीस से पच्चीस करोड़ टिड्डी चलती हैं और जब ये झुंड में चलती हैं तो सौ किलोमीटर तक एक दिन में तय करती हैं। और एक दिन में जो एक टिड्डी का जो झुंड होता है वो सिर्फ पच्चीस ऊँट जितना खाना खाता है, यानी कि कहें कि पच्चीस सौ लोग जितना खाना खाते थे उन्होंने एक दिन में वो खाना खा लिया और इतना आ, कह सकते हैं कि नुकसान कर दिया। अब बात आए, अब इसके बारे में थोड़े से सूक्ष्मता से करते हैं कि ये जो समस्या है वो क्यों आई, क्योंकि जब तक आप ये नहीं समझेंगे तब तक इसका निवारण नहीं हो पाएगा। तो ये समस्या इसीलिए आती है मौसम में आए बदलाव से, जलवायु परिवर्तन से, केमिकल फार्मिंग से, हाइब्रिड जीवों का अत्यधिक उपयोग करने से, प्राकृतिक के विरुद्ध कोई काम करने से, एकल फसल करने से। एकल फसल करेंगे और या तो कोई आप ऐसा प्राकृतिक के विरुद्ध इतना जघन्य अपराध कर रहे हैं जिससे ये समस्या आ रही है, क्योंकि जब कोई समस्या आप करते हैं जिससे कि आपको पता भी नहीं पड़ता कि आप कोई गलत काम कर रहे हैं, तो ये दीमक है, राम जी का घोड़ा है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, ये हमारे को संभालने का प्रयास करती हैं कि आप गलत काम कर रहे हैं, इसको ना करें। जो कि राजस्थान में एक बहुत बड़ी मात्रा में हुआ है। मैंने भ्रमण किया है बहुत सारे राजस्थान के ज़िलों में, बहुत सारे लोग पेड़ काट रहे हैं, पेड़ तो रखते ही नहीं है, पूरे के पूरे उन्होंने खेत साफ कर दिए हैं, एक फसल ही लगाते हैं, जबकि वहाँ के पूर्वजों ने कभी भी एक फसल नहीं लगाई। वो बारह नाजा लगाते थे, यानी कि बारह फसल एक साथ लगाते थे, सतनाजा लगाया करते थे, सात फसलें एक लगा इस एक साथ लगाया करते थे। ये राजस्थान का कल्चर हुआ करता था और केमिकल की तो दूर की बात ही नहीं हुआ करती थी और गाय से ही मतलब खेती करते थे। लेकिन आजकल की जो जनरेशन है बाहर से चाइनीज़ कुछ ला रही है, कहीं पता नहीं कहाँ कहाँ का कुछ लेके आ रही है और प्राकृतिक के विरुद्ध काम करने पर लगे हुए हैं। तो ये सब ना करें, अगर ये सब करेंगे तो ये समस्या आपको सहनी सहनी पड़ेगी। अब दूसरा क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने एरिया में पेड़ लगाएँ, सहफसल करें और सरकारी और वैज्ञानिकों के चक्कर में और चंगुल में ना फंसें। और मैं एक तरीका बता रहा हूँ जिससे कि बहुत सारे भाइयों ने उपयोग किया और उनको मुझे बहुत अच्छे पॉजिटिव प्रमाण परिणाम दिए आप भी उपयोग कर सकते हैं। एक चिकित्सा है धूम्रपान चिकित्सा हमारे वेद में। इसमें क्या करते हैं, चिरायता, नीम और गिलोय आप लेंगे, बहुत सारे उपले लेंगे, उपले के बहुत सारे उपले रखेंगे, उसमें चिरायता, नीम, गिलोय डाल देंगे और उसमें आग लगा देंगे। जब उससे और उससे इतने बड़े मात्रा में धुआं होता है कि जो भी टिड्डी या छोटे मोटे जो कीट होते हैं वो समाप्त हो जाते हैं, भाग जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। साइंटिस्ट दो दवाइयाँ आपको बताते हैं, वो गलती से भी उपयोग ना करें, मिथाइल पैराथियन और प्रोफेनोफॉस, ये दो दवाइयाँ हैं। ये दो दवाइयाँ ब्लड कैंसर की दवाइयाँ हैं, पागलपन की दवाइयाँ हैं और ये ब्लाइंडनेस की दवाइयाँ। जैसे ही आप इनको उपयोग करेंगे तो ब्लाइंडनेस हो जाएगा। और कोई बच्चा नव नवजात शिशु आपके एरिया में है और ये हवा में घुल के ये केमिकल आपके उस बच्चे से इंटरेक्ट कर गया, अगर वो बच्चे की उम्र पाँच साल तक है तो उसकी तुरंत ही मृत्यु हो सकती है। ये इतने खतरनाक केमिकल हैं। तो मेरी सभी से विनम्र निवेदन है, विनती है कि ऐसा उपयोग ना करें, क्योंकि इतना आपको फ़ायदा नहीं होगा, इतने बड़ी मात्रा में आपको नुकसान हो जाएगा। आपके गांव के बच्चे और वो सब एक भरी मात्रा में मर सकते हैं। बुजुर्गों को सांस से संबंधी बीमारी हो सकती है और उनको हार्ट अटैक आके मृत्यु हो सकती है। तो आप टिड्डियों के चक्कर में आके ऐसा ना हो जाए कि कहीं आप अपने गाँव को ही, पूरे गाँव को गंवा बैठें। तो विनती है कि ऐसा कोई भी ना काम करना करें। अगर कोई समस्या होती है तो पहले अपने बुजुर्गों से संपर्क करें, फिर अपने साधु संत ऋषि मुनि उनसे संपर्क करें, क्योंकि उनको साठ सत्तर साल का एक्सपीरियंस होता है, उनके सामने ये समस्या आई होती है। तो उनके जो तरीके हैं उनको अपनाने का प्रयास करें, जो मैंने बताया वो आप अपनाने का प्रयास करें। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा था ना, ये एक पूरा प्री प्लान्ड गेम है। ए, ए, अभी इसको समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा वर्ल्ड बैंक को। अभी वर्ल्ड बैंक ने दो लोन हमारे को दिए हैं, एक एक अरब डॉलर का दिया है पचहत्तर सौ करोड़ रुपए का अभी दो दिन पहले, और एक लॉकडाउन से पहले दिया था एक अरब डॉलर का, यानी कि हम पचहत्तर सौ पचहत्तर सौ पंद्रह सौ करोड़ रुपए का लोन ले चुके हैं। वर्ल्ड बैंक को ये जो लोन है वो पेस्टिसाइड की और मेडिकल की कंपनियाँ, वाइन की कंपनियाँ देती हैं और अपनी एक शर्त साइन करती हैं, एक डॉक्यूमेंटेशन साइन करती हैं कि आप हमसे लोन ले रहे हो, आप जब देंगे जब देते रहेंगे, लेकिन हमारी ये टर्म कंडीशन है, ये आपको फॉलो करनी पड़ेगी। तो यहाँ के साइंटिस्ट, यहाँ के कुछ लोग जो यहाँ पे जो मतलब रहते भारत में लेकिन विदेशी कुछ षड्यंत्रकारी लोग हैं, वो एक रिपोर्ट बना के उन्होंने दी कि भाई राजस्थान इस एरिया में ना हमारे जो मतलब दवाइयाँ नहीं बेची जाती, यहाँ पे आईवीएफ हॉस्पिटल नहीं है, यहाँ के लोग बीमार नहीं पड़ते, यहाँ की संस्कृति बहुत स्ट्रॉन्ग है, हम यहाँ पे अपनी पेस्टिसाइड कंपनी का एक्सपेंशन कैसे करें, कैसे यहाँ पे हम ज़्यादा से ज़्यादा केमिकल बेचें बेचें, यहाँ पे कैसे लोगों से ब्रेन वॉश करें। तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे एक डर का व्यापार बनाइए और यहाँ के लोगों से गलत काम करवाइए, जब वो गलत काम करेंगे तो टिड्डी जैसी कोई चीज़ आएगी और फिर हम इस बात का फ़ायदा उठाएंगे, लोग बाग दवाई छिड़केंगे, एक बहुत बड़ी मात्रा में लोग बाग बीमार होंगे। और जैसे कोरोना का एक ये जो षड्यंत्र है, एक ये व्यापार है, इतने करोड़ों अरबों रुपए का देश को नुकसान हुआ और ऐसे ही ये एक टिड्डी नाम का एक छोटा सा व्यापार करने का प्रयास किया जा रहा है। जैसे ही आप दवाई छिड़कें, बहुत बड़ी मात्रा में लोग बीमार होंगे, मरेंगे, बहुत बड़े लेवल पर परेशानी होगी और त्राही त्राही होगी और उनका ये काम हो जाएगा। उनके हॉस्पिटल भी खुलेंगे, उनकी दवाइयाँ भी खुले होंगी, उन उन कंपनियों के लिए एक फ़ंड भी जनरेट कर दिया जाएगा जो कि प्री प्लान्ड है, है ना। तो आप इन सब चीज़ों से बचें, थोड़ा सा अपना दिमाग को चलाएं और जो मैंने विकल्प दिया है उस पर ज़रूर ध्यान रखें, ध्यान दें और सह फसल करें और अपने बुज़ुर्गों के साथ आज ही बैठें और उनसे लिखें कि हम इस समस्या से कैसे बच सकते हैं, क्योंकि जो मैंने बताई है उसमें वो भी कुछ जोड़ सकते हैं। और अब अगर इसके बारे में आपके और कुछ प्रश्न रह जाते हैं, होते हैं, तो मुझे पर्सनली लिख के पूछ सकते हैं। नमस्कार, वंदे मातरम।